Hello everyone, welcome my YouTube channel. दोस्तों, अगर आप लोग UPSSSC Homeopathic Pharmacist के एग्जाम को देने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपको दो नंबर दिलाने वाली है। इस वीडियो में हम जानने वाले हैं homeopathic syrup बनाने की विधि और उपयोग के बारे में, यानी कि Preparation and Uses देखने वाले हैं हम किसके, homeopathic syrup के। और इस टॉपिक को बहुत अच्छी तरीके से हम समझने वाले हैं। उसके बाद हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। इससे क्या होगा, आपका पूरा ये टॉपिक पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा और आपको कहीं भी दिक्कत नहीं आएगी। सबसे पहले हम किताबी ज्ञान को समझेंगे, फिर उसके बाद हम देसी भाषा में समझने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग homeopathic syrup बनाने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, उसके बाद ही आप ये स्टार्ट करेंगे। सबसे पहली चीज़ की अगर हम बात करें वो है होम्योपैथिक के बारे में। आपको पता है होम्योपैथिक के बारे में आप पढ़ रहे हैं, होम्योपैथिक के बारे में आपको पता होना चाहिए क्या होती है। तो होम्योपैथी एक प्राकृतिक चिकित्सा है, यानी कि क्या होता है, एक नेचुरल ट्रीटमेंट प्रोसेस है। कहने का मकसद ये है, अगर आपके किसी के सर में दर्द है तो हो सकता है वो एलोपैथिक दवा ले ले या आयुर्वेदिक दवा ले ले या कोई घरेलू उपयोग क्या कर ले, इलाज कर ले। लेकिन आपके पास एक ऑप्शन होम्योपैथिक का भी रहता है। होम्योपैथिक का ऑप्शन रहता है कि आप इससे भी इलाज कर सकते हैं, इसलिए इसको क्या कहते हैं, वैकल्पिक चिकित्सा। और ये प्राकृतिक चिकित्सा है, यानी कि ये, ये नेचुरल ट्रीटमेंट है, क्योंकि पेड़ पौधे हैं, जीव जंतु हैं या फिर खनिज हैं, उनसे ही इसका निर्माण किया जाता है। जो इसके जो दवाइयाँ बनती हैं तो वो प्राकृतिक तरीके से बनाई जाती हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। अगली चीज़ है, ये समान से समान को ठीक करो, यानी लाइक क्योर्स लाइक, इसके सिद्धांत पर कार्य करती है। अब आपको लगेगा ये क्या होता है, जिन लोगों ने पढ़ रखा होगा तो अच्छा है, जिन्हें नहीं पता तो उन्हें बहुत आसान से समझाने वाला हूँ। तो आपको बता दूँ, ये सिद्धांत जो होम्योपैथी का सिद्धांत है, सबसे पहले किसने दिया था, तो डॉक्टर जो जर्मन के एक साइंटिस्ट थे, सॉरी जर्मन के एक चिकित्सक थे, फिजिशियन, तो उनका नाम था डॉक्टर हैनीमैन, सैमुअल हैनीमैन। तो इन्होंने सबसे पहले होम्योपैथी का सिद्धांत को दिया था और उन्हीं को होम्योपैथी का जनक कहा जाता है। तो उन्होंने इस सिद्धांत को दिया लाइक क्योर्स लाइक। तो इसका आप अपनी ज़िंदगी डेली लाइफ में समझें तो जैसे होता है लोहे को लोहा काटता है, उसी तरीके से उनका ये सिद्धांत है। यानी कि उन्होंने क्या बताया, उन्होंने बताया कि कोई भी अगर पदार्थ है और किसी सही इंसान में वो सिम्टम्स पैदा कर रहा है, यानी कि लक्षण पैदा कर रहा है, तो और वही पदार्थ को हम किसी बीमार इंसान के में यूज़ करें तो क्या होगा, वो उस चीज़ का इलाज कर सकती है। हो सकता है आपको मेरी बात समझ में ना आई हो तो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। जैसे कि ड्रोसेरा एक सिरप आता है, किसके लिए, खांसी के लिए। अगर किसी को खांसी है और उसको ये सिरप दिया जाएगा तो उसकी खांसी क्या होगी, रुक जाएगी। लेकिन अगर किसी स्वस्थ व्यक्ति यानी कि हेल्थी पर्सन जैसे खांसी नहीं है, उसको आप ये सिरप दोगे तो फिर उसका क्या होगा, उसे खांसी के सिम्टम्स या खांसी के लक्षण देखने को मिल जाएंगे। भाई यही सिद्धांत है, ये लोहे को लोहा काटता है, यानी कि जिस चीज़ से रोग उत्पन्न होता है उसी से क्या हो सकता है, उसी से रोग को ख़त्म किया जा सकता है। तो ये सिद्धांत जो जर्मन के फिजिशियन थे उन्होंने ये दिया था, डॉक्टर हैन-, सैमुअल हैनीमैन ने। इनके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो ये थी होम्योपैथी के बारे में बेसिक जानकारी। वैसे आपको डिटेल में भी टॉपिक पढ़ना है इससे रिलेटेड, लेकिन यहाँ मैंने आपको बेसिक चीज़ बता दी है।
अब बात आती है homeopathic syrup के बारे में। तो होम्योपैथिक जो सिरप बनाया जाता है तो वो प्राकृतिक पदार्थों से बनाया जाता है, जिसमें आपके पेड़ पौधे हो सकते हैं, जीव जंतु हो सकते हैं, या फिर खनिज हो सकते हैं, या और भी तरह की पदार्थ हो सकते हैं जो प्राकृतिक रूप से यानी नेचुरल रूप से क्या होते हैं, उत्पन्न होते हैं। और इसका सिरप हम किसमें यूज़ कर सकते हैं? खांसी के लिए यानी कफ के लिए यूज़ कर सकते हैं, जुकाम के लिए यूज़ कर सकते हैं, जुकाम यानी कि कोल्ड एलर्जी जैसी बीमारियों के लिए हम इसका उपयोग करते हैं। किसका? Homeopathic syrup का। अगली चीज़ की अगर हम बात करें, homeopathic syrup अगर हम बना रहे हैं तो हमें कौन-कौन सी सामग्री या कौन-कौन सी इंग्रेडिएंट्स की आवश्यकता होगी। तो सबसे पहली चीज़ आती है होम्योपैथिक मूल अर्क, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं मदर टिंचर। दोस्तों हिंदी वाले स्टूडेंट को आपको इसका इंग्लिश नाम भी ध्यान रखना, मदर टिंचर होता है। मदर टिंचर क्या होता है? मूल अर्क। ये क्या होता है? ये किसी भी पौधे, खनिज, पशु उत्पाद से तैयार किया जाता है। यानी अगर पेड़ पौधों का जैसे कोई अगर सिरप बन रहा है तो उसका क्या होगा? अर्क होगा, यानी उसका जो छोटा सा रस, रस समझ सकते हैं। अगर रस होगा, रस को ही हम क्या कहेंगे? मदर टिंचर। तो ये खनिज से हो सकता है या किसी पशु उत्पाद से हो सकता है, जैसे कि हड्डी वगैरह से हो सकता है, या किसी भी चीज़ से लिया जा सकता है। तो इसी को क्या कहेंगे? होम्योपैथिक मूल कर या मदर टिंचर। एक तो सबसे पहली चीज़, सबसे मुख्य चीज़ यही है आपके सिरप बनाने के लिए। अगली चीज़ है शुद्ध जल या डिस्टिल्ड वाटर या अल्कोहल भी हो सकता है इसकी जगह। अब इसका यूज़ किस लिए करते हैं? इसका यूज़ करते हैं मदर टिंचर को डाइल्यूट करने के लिए। डाइल्यूट मतलब पतला करने के लिए, यानी अर्क है आपके पास, अर्क तो आप ले लेंगे किसी से भी, पेड़ पौधों से ले लेंगे, जीव जंतुओं से ले लेंगे, खनिज से ले लेंगे, लेकिन अर्क को पतला किससे किया जाएगा? तो वो अल्कोहल या शुद्ध जल से पतला किया जाएगा। अगली चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ेगी शुगर सिरप की, यानी कि सुक्रोज की। अब इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है? जो आपका सिरप बन रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि हर इंसान उसे आसानी से पी ले, हर इंसान उसके टेस्ट को एज्यूम कर ले, एक्सेप्ट कर ले या पी पाए। तो उसके लिए हम क्या किसका यूज़ करते हैं? शुगर सिरप का यूज़ करते हैं। तो ये किस लिए यूज़ होता है? मीठा स्वाद देने के लिए। हालांकि कुछ सिरप बिना शुगर के भी बनाए जाते हैं, यानी कि कुछ सिरप ऐसे भी होते हैं कि डायरेक्ट इंसान पी सकता है। अगर आप ये आपको मैं डेली लाइफ से रिलेट करके बताऊँगा, पहले आप सिरप के बारे में समझ लें, उसके बाद आप आसानी से हर चीज़ को समझ पाएंगे। तो शुगर सिरप का यूज़ कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। अगली चीज़ है, कभी-कभी प्रिजर्वेटिव्स का उपयोग करते हैं, यानी कुछ चीज़ें और भी इसके एक्स्ट्रा मिलाई जा सकती है, जिससे क्या होगा, जैसे मान लो कोई सिरप बन रहा है तो उसकी उम्मीद ये लग रही है कि ये मतलब सड़ सकता है या ख़राब हो सकता है, तो इसके अलावा और भी कुछ उसमें मिलाया जा सकता है। तो इनका ऑप्शनल तरीके से या वैकल्पिक तरीके से इसका यूज़ कर सकते हैं, कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अगली चीज़ की अगर हम बात करें तो बनाने की विधि के बारे में, preparation प्रोसेस। Preparation प्रोसेस क्या है तो उसके बारे में हम देखते हैं। तो उससे पहले आप लोगों को बताना चाहूँगा, UPSSSC pharmacist की आप पूरी तरीके से तैयारी करना चाह रहे हैं तो DHP की फुल ट्रेड का सिलेबस हमारा जो पेड कोर्स है दो सौ उनचास रुपये में मात्र कराया जा रहा है। इसमें आपको DHP trade का फुल सिलेबस कराएंगे, उसके साथ ही साथ आपको PDF भी प्रोवाइड कराई जा रही है।
तो आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा UPSSSC Homeopathic pharmacist की फुल मॉक टेस्ट सीरीज भी हमारे चैनल पर एप्लीकेशन पर चल रही है। तो इसमें आपका कंप्यूटर हो गया, यूपीजी के हो गया और डीएचपी की ट्रेड का फुल सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको टेस्ट दिया तैयार किए जा रहे हैं। तो आपको दस से ज़्यादा टेस्ट इसमें मिलने वाले हैं। आप चाहें तो कर सकते हैं, अदरवाइज इस तरीके से तैयारी करना चाहें तो कर सकते हैं। और बाकी जल्दी हमारी बुक भी आपको मिलने वाली है, फिजिकल बुक मिल जाएगी और आप चाहेंगे तो आपको ई बुक भी मिल जाएगी। चलिए हम बनाने की विधि की बात कर रहे थे, यानी कि प्रिपरेशन प्रोसेस के बारे में। तो सबसे पहले आपका क्या करना है, सिलेक्शन ऑफ मदर टिंचर यानी अर्क का चयन करना है। तो मुझे उम्मीद है जो लोग इंग्लिश वाले हैं उन्हें भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहली चीज़ क्या है, सिलेक्शन ऑफ मदर टिंचर यानी अर्क का चयन करना। अर्क क्या होता है, जो भी चीज़ बड़े पेड़ पौधों या जीव जंतुओं से ली जा रही है तो उसकी बात हो रही है। तो सबसे पहले बीमारी के लक्षणों के अनुसार, आपको बीमारी है तो उसके अनुसार ही आपको मदर टिंचर यानी मूल अर्क का यूज़ करना है। तो होम्योपैथिक मूल अर्क का चयन करना है, जैसे कि खांसी के लिए ड्रोसेरा, एंटीमोनियम, टेट्रास्कियम या बैरोनिया का उपयोग करते हैं। तो ये किसके लिए यूज़ करते हैं, खांसी के लिए। ये क्या है, आपके मदर टिंचर हैं। अगली चीज़ क्या है, अर्क को पतला रखना, पतला करना यानी कि डाइल्यूट करना। तो जो आपका मदर टिंचर है उसे, उसे क्या करना है, अगले स्टेज में क्या करना है, उसको पतला करना है यानी डाइल्यूट करना है। तो होम्योपैथिक सिद्धांतों के अनुसार मूल अर्क यानी मदर टिंचर को कई बार पतला किया जाता है। इसे सी सेंटेस्टिमल या एक्स डेसिमल पोटेंसी के रूप में जाना जाता है। उदाहरण के लिए थर्टी सी, आपको ने देखा होगा कुछ दवाओं पे आपको फाइव एक्स लिखा मिलता है, कहीं कहीं आपको इस तरीके से मिलता है थर्टी सी। अब इस चीज़ का मतलब क्या होता है, इस चीज़ का मतलब बहुत आसानी से आप समझ सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बताऊं, आपने रोमन नंबर पढ़े होंगे। रोमन नंबर में जैसे फर्स्ट होता है ये वी फाइव को कहते हैं, एक्स टेन को कहते हैं, इसी तरीके से एल, एल भी होता है और आपका क्या होता है, सी होता है। एल कितने, एल पचास को कहते हैं, सी सौ को कहते हैं, इसी तरीके की ये होता है। अब जैसे थर्टी सी किसी सिरप पर लिखा हुआ है तो इसका मतलब ये क्या है, थर्टी क्या है, थर्टी में आपको क्या है, जो मदर टिंचर है उसकी मात्रा और सी क्या है, इतना पतला किया गया है, यानी कि सी क्या हो गया हंड्रेड, सी की मात्रा कितनी होगी यानी यानी तीस परसेंट आपके अं-, उसके अंदर मदर टिंचर की मात्रा मिलेगी। अब कहीं लिखा है फाइव एक्स, फाइव एक्स लिखा है तो एक्स क्या हो गया दस, यानी दस की मात्रा किसकी हो गई, डाइल्यूट की, ये सॉरी जो जिस चीज़ से पतला करा गया है, जल हो सकता है या अल्कोहल हो सकता है। और फाइव क्या हो गया, मदर टिंचर या आपका अर्क की मात्रा हो सकती है। आई होप ये चीज़ आपको पता होगी, टेन एक्स या जो जिस तरीके से ये लिखा मिलता है टेन एक्स है, थर्टी सी है या इस तरीके का, तो आपको नहीं पता तो बता दिया है कि जो रोमन नंबर होते हैं उसी के अकॉर्डिंग इसको लिया जाता है, जिसे हम सेंटेस्टिमल या डेसिमल के थ्रू डिनोट करते हैं। तो ये हमारी दो स्टेज कंप्लीट हो जाती है। अगली स्टेज की अगर हम बात करें तो शुगर सिरप का बनाया जाता है। तो क्या करते हैं, पानी और चीनी को बराबर मात्रा में लेकर पिसी हुई आँच पर आँच पर मिलाएंगे, यानी जो आपको मीठा शुगर बनाना है, सबसे पहले शुगर सिरप शुगर मीठा बनाना है, क्योंकि आपको शरबत होता है उसी तरीके से आपको बनाना है, उसे हल्की सी आँच पर गर्म करना है जब तक चीनी पूरी तरीके से घुल ना जाए, और इसे फिर क्या करा जाएंगे, ठंडा होने देंगे। जब एक बार पूरी तरीके से चीनी घुल जाएगी फिर उसको आपको थोड़ी देर ठंडा रहने देना है।
फिर उसके आप क्या करना है, मिक्स करना है। पतली गई होम्योपैथिक अर्क को यानी मदर टिंचर को आपको शुगर सिरप के साथ डिस्टिल वाटर के साथ आपको मिला देना है। बहुत बढ़िया तरीके से इसे डाइल्यूट कर देना है। तो यहाँ तक तो आपकी कहानी हो जाती है। दोस्तों आवाज़ चली गई थी, इसलिए अब इस वीडियो को दोबारा शूट किया जा रहा है जहाँ से हमने एंड किया था। तो कहाँ तक हम समझ चुके थे, भंडारण यानी कि स्टोरेज तक। तो यहाँ तक से आवाज़ चली गई थी। तो आपका कब ये स्टेज कंप्लीट हो जाती है। अगली स्टेज हमारी क्या है, स्टोरेज। जब आपका सिरप बन गया, आपको क्या करना है, तैयार सिरप को साफ या सूखे कांच की बोतल में रखना है। और इस सिरप को आपको सबसे मेन चीज़ आपको ध्यान रखना है कि सिरप को धूप और गर्मी से दूर रखना है, यानी धूप की जो सीधी किरणें होती हैं आपको इससे क्या रखना है, दूर रखना है। दोस्तों ये मैंने आपको जो मेथड बताया सिरप बनाने का, ये था किताबी ज्ञान। अगर मैं देसी भाषा में अपने घरेलू यूज़ की मैं बताऊँ किस तरीके से हम सिरप बनाते हैं। मान लो आपको सिरप बनाना है, आपके ब्लड की प्लेटलेट्स कम हो गई हैं, आपके घर में किसी की हो गई हैं, तो आपको किस तरीके से सिरप इसके लिए बनाना है। तो सबसे पहले आपको पपीते के पत्ते लेना है, यानी पपाया की आपको लीफ लेना है। जो पत्तियाँ होती हैं आपको पत्तियों को महीन महीन पीस लेना है, महीन महीन पीस लेना है। ये पत्तियाँ ही आपके किसका काम करेंगी, मदर टिंचर का, यानी कि मूल अर्क का काम करेंगी। अब जो रस इसका निकल कर आया है वो आपका क्या है, मदर टिंचर। आपने इसे पीस कर इसका रस निकाल लिया। अब आपको इसमें क्या करना है, इसे आपको पानी मिला देना है, यानी पानी से आपको इसके बहुत ज़्यादा पतला कर लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब जितना आपका आवश्यकता अनुसार है इसे आपको पतला कर लेना है। पतला करने के बाद हो इसमें आपको क्या करना है, आपको इसका टेस्ट चेंज करने के लिए या इसमें आपको चीनी मिला देना है। अगर चाहें तो आप इसको ऐसे ही सेवन कर सकते हैं, लेकिन चीनी मिला देंगे तो क्या होगा, इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा, यानी कि थोड़ा मीठापन आ जाएगा। क्योंकि वैसे तो ये बहुत ज़्यादा कड़वा होता है, मैंने अपने खुद यूज़ करके देखा है, बहुत ज़्यादा कड़वा होता है, लेकिन इसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। क्या करना है, पानी मिला देना। पानी मिलाने के बाद आपको उसमें शुगर मिला देना है और ये इसका टेस्ट चेंज हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, इसे बोतल में भरकर रख लेना है ठंडी जगह पर, जहाँ पर क्या हो, धूप की सीधी किरणें ना आती हों। आप इसे दो से तीन दिन पियेंगे, उम्मीद करूँगा आपकी प्लेटलेट्स में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो जाएगा, यानी कि प्लेटलेट्स काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। ये क्या था, घरेलू मेथड। इस तरीके से सिरप आपका बनता है। अगला पॉइंट है homeopathic syrup का उपयोग किसमें होता है, यानी कि यूजेस ऑफ होम्योपैथिक सिरप्स। तो सबसे पहली चीज़ खांसी और जुकाम, यानी कि कफ और कोल्ड के लिए। तो homeopathic syrup खांसी, जुकाम, गले के संक्रमण इलाज में सहायक होते हैं। आमतौर पर उपयोग की जाने वाली इकाइयों में इकाइयों में ड्रोसेरा होता है, बिरोनिया होता है, हाइपर सल्फ्यूरिस होती है। तो ये सब क्या होती है, खांसी और जुकाम के लिए यूज़ होने वाले सिरप्स। अगली चीज़ है बच्चों के लिए। तो बच्चों को सर्दी, बच्चों की सर्दी, खांसी और बुखार में सुरक्षित तरीके से उपयोग किए जा सकते हैं, लेकिन आप डॉक्टर की सलाह इसमें ज़रूर लेंगे, यानी आपको इस चीज़ की नॉलेज नहीं है तो डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर लें इसमें। अगली चीज़ है एलर्जी और अस्थमा। तो homeopathic syrup एलर्जी और अस्थमा जैसी क्रोनिक कंडीशन में भी उपयोगी होते हैं, तो ये भी आप इसके बारे में ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है पाचन समस्याओं के लिए। तो होम्योपैथी पाचन समस्याओं के लिए भी सिरप उपलब्ध होते हैं, जैसे कि नक्स वोमिका या कार्बोबेग। तो आपको पता है अब एग्जाम में से कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि नक्स वोमिका किसके लिए यूज़ होता है, तो आपको ध्यान रखना पाचन समस्याओं के लिए हम इसका उपयोग करते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं homeopathic syrup के बारे में। कुछ सावधानियां हैं जो आपको ध्यान रखना है, यानी प्रिकॉशन के बारे में। तो सबसे पहली चीज़, homeopathic syrup को बिना किसी विशेषज्ञ की सलाह से आपको नहीं लेना है। अगर आप किसी भी सिरप का यूज़ करना है या बना रहे हैं तो आप क्या होना चाहिए, किसी भी विशेषज्ञ या कह सकते हैं आपको किसी डॉक्टर वगैरह की सलाह इसमें ज़रूर लेना है। अगली चीज़ है, इसका उपयोग तब करें जब तब तक करें जब तक कि आपके डॉक्टर द्वारा निर्देशन किया जाए। मान लो आपको किसी सिरप के लिए दिया गया और आपको कहा है छः महीने तक आपको इसका यूज़ करना है, तो अगर आपने मतलब छः महीने के लिए आपको बताया गया और छः से ज़्यादा यानी एक साल हो चुका है और आप उसका यूज़ कर रहे हैं तो आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। यदि कोई गंभीर गंभीर प्रतिक्रिया हो तो तुरंत चिकित्सा की सहायता लें। अब कहने का मकसद ये है, होम्योपैथिक चिकित्सा के बारे में आप जानते हैं एकदम ये असर नहीं करती है, काफ़ी टाइम ले लेती है। अब मान लो किसी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, एकदम कुछ गड़बड़ हो गई है, तो आपको होम्योपैथिक को छोड़ एलोपैथिक की ओर रुख करना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं इस वीडियो का या सिरप बनाने का जो हमारा कंक्लूजन है तो क्या होने वाला है। तो मोटे मोटे तौर पर अगर हम बात करें तो homeopathic syrup एक प्राकृतिक और सुरक्षित विकल्प है, एक विकल्प के रूप में इसका यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन में आपको इसका यूज़ नहीं करना है। नेक्स्ट है, सही सलाह और उपयोग से लंबी अवधि में लाभकारी होते हैं। ध्यान रखना है ये चीज़, सलाह की ज़रूरत पड़ती है और लाभकारी भी होते हैं। डॉक्टर की सलाह से उपयोग सुनिश्चित करें, डॉक्टर की सलाह आपको इसमें ज़रूर लेना है। दोस्तों यहाँ तक हमने थ्योरी सेक्शन को पूरी तरीके से समझ लिया है, जो आपकी थ्योरी होती है। अब हम देखते हैं कि हम अपनी थ्योरी जो हमने पढ़ी है इससे हम क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे या नहीं। आपको मेरे साथ साथ आंसर देते रहना है। तो पहला क्वेश्चन हमारा होम्योपैथी किस सिद्धांत पर आधारित है, जो क्वेश्चन मैं कई बार करा चुका हूँ अपने वीडियो में। तो on on what principle is homeopathy based, तो किस पर यह आधारित है, जैसा इलाज वैसा इलाज, यानी लाइक क्योर्स लाइक। तो इसमें ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, होम्योपैथी सिरप तैयार करने में कौन सा घटक मुख्य रूप से उपयोगी होता है? तो which ingredient is primarily use in preparing homeopathy syrup. आपको पता है homeopathic syrup बनाने के लिए जो सबसे ज़्यादा मुख्य चीज़ होती है क्या होती है, मदर टिंचर यानी कि मूल अर्क। ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, homeopathic syrup किस प्रकार के रोगों में उपयोगी होते हैं, यानी कि homeopathic syrup are useful in treating which types of ailments. किसमें यूज होते हैं? कैंसर में बिल्कुल नहीं होते, दिल की बीमारी में नहीं, टीटी हड्डी, सामान्य खा, सर्दी, खांसी और एलर्जी, यानी common cold, cough and allergies. Option B हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, homeopathic syrup शुगर सिरप का उपयोग होता है, homeopathic syrup में शुगर सिरप का क्या उपयोग होता है, यानी what is the use of sugar syrup in homeopathic syrup. दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं देना, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना है कमेंट बॉक्स में और थोड़ा सा एक्सप्लेन भी करना है। तो इसके ऑप्शन दे रखे हैं, स्वास्थ्य सुधारने के लिए टू इम्प्रूव टेस्ट, औषधीय गुणों को बढ़ाने के लिए टू इनहेंस मेडिकल प्रॉपर्टीज़, रोगाणुओं को मारने के लिए टू किल जर्म्स, पतला करने के लिए टू डाइल्यूट द सॉल्यूशन. तो इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है।
अगला क्वेश्चन हमारा, homeopathic syrup को स्टोर करते समय किन सावधानियाँ को, सावधानियों का ध्यान रखना चाहिए? तो what precaution should be taken when storing homeopathy syrups. तो आपको ध्यान रखना है सीधी धूप और गर्मी से आपको दूर दूर रखना है इसे, यानी keep at it away from direct sunlight and heat. तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों ये था homeopathic syrup बनाने का मेथड और जो उसके उपयोग और जो प्रिकॉशन वगैरह सबके बारे में हमने अच्छे समझा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करी हो। उम्मीद है आपको कहीं भी कोई कन्फ्यूज़न इस टॉपिक से रिलेटेड नहीं रहा होगा। कोई भी अब भी कन्फ्यूज़न है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और मुझे उम्मीद है इससे अगर क्वेश्चन आएगा तो आंसर आपको गलत इसका नहीं देंगे आपके एग्जाम में। और आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, टेस्ट सीरीज भी एप्लीकेशन पर आ चुकी है, उसको भी ज्वाइन कर पाएंगे। बाकी इसका आंसर आपके कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।